प्यारे बच्चों जय हिंद। अर्थशास्त्र गुरुजी की कक्षा में एक बार फिर आपका स्वागत है। ऑनलाइन पढ़ाई में बच्चों आज से हम शुरू करने वाले हैं ट्वेल्थ चैप्टर। तो बारहवां चैप्टर हमारा है बजट से रिलेटेड, अर्थात इसमें हम पढ़ने वाले हैं government budget and the economy, सरकारी बजट तथा अर्थव्यवस्था। तो बच्चों प्लस टू Macroeconomics का ये है ट्वेल्थ चैप्टर और पहला ही टॉपिक है, तो बारह पॉइंट एक इसका नंबर रहेगा। प्लस टू Macroeconomics की है ये वीडियो नंबर सिक्सटी फाइव और बच्चों आपके पूरे प्लस टू Economics के Syllabus का ये है LECTURE नंबर वन फिफ्टी थ्री। तो बच्चों आज से जो हम ये बारहवां चैप्टर शुरू करने वाले हैं ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। एक पाँच नंबर का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर से आता है। तो आज का हमारा जो टॉपिक है हम शुरू करने वाले हैं वो हमारा है what is budget, objectives of budgets and impact of the budget on the economy. अर्थात आज हम पढ़ने वाले हैं बजट क्या है, बजट के उद्देश्य क्या हैं और साथ ही हम समझेंगे बजट का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो इससे पहले कि हम बजट के बारे में पढ़ना शुरू करें, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन या भूमिका के रूप में यदि हम समझे बच्चों, भारत में फरवरी मास का जो अंतिम दिन एक ऐसा दिन होता है जब भारत के वित्त मंत्री सरकार का वार्षिक बजट संसद में अनुमोदन के लिए बच्चों प्रस्तुत करते हैं। और इसमें दो बातें हमारे ध्यान में आती हैं। पहली बात, financial performance of the government over the past one year, अर्थात बीते वर्ष में सरकार का वित्तीय कार्यक्रम कैसा रहा, और दूसरा ये financial programme of government for the coming year, अर्थात आगामी वर्ष के लिए सरकार की क्या योजनाएं और क्या नीतियां या कार्यक्रम है। क्योंकि बच्चों बजट का अर्थव्यवस्था की आर्थिक गतिविधियों के हर स्तर पर और अर्थव्यवस्था में संसाधनों के बंटवारे तथा मंदी या तेजी के व्यापारिक चक्रों पर बहुत ही अधिक गहरा प्रभाव बच्चों पड़ता है। अब हम शुरू करते हैं what is budget, अर्थात बजट क्या है। Budget is a statement of annual receipts and expenditure of government as expected over the financial year from April first to बच्चों थर्टी फर्स्ट मार्च। अर्थात बजट क्या है? बजट सरकार की वार्षिक आय तथा व्यय का बच्चों ऐसा ब्यौरा होता है जो आगामी वित्त वर्ष अर्थात एक अप्रैल से इकतीस मार्च के अनुमानों को प्रकट करता है। क्योंकि बच्चों इसमें बीते वर्ष की उपलब्धियां तथा कमियां संबंधी रिपोर्ट भी सम्मिलित होती है। किंतु बच्चों बजट के इस रिपोर्ट वाले भाग पर अधिक ध्यान नहीं दिया जाता क्योंकि यह पिछली घटनाओं का वर्णन मात्र ही होता है। बच्चों इसमें अधिकतर ध्यान बजट के उस भाग पर दिया जाता है जिसमें आने वाले वर्ष में सरकार की अनुमानित प्राप्तियों तथा अनुमानित व्यय का ब्यौरा होता है। अर्थात बच्चों हम क्या समझे कि बजट एक वित्तीय वर्ष की अवधि के दौरान सरकार की प्राप्तियों तथा सरकार के व्यय के अनुमानों का विवरण होता है। कितना खर्चा सरकार करेगी और कहाँ से वो आय प्राप्त करेगी, इसी को हम बजट कहते हैं। यही डिटेल जो है वो बजट कहलाती है। बजट क्या है ये समझने के बाद बच्चों अब हम समझते हैं Objectives Of Budget, अर्थात बजट के उद्देश्य क्या है।
बच्चों, बजट सरकार की अनुमानित प्राप्तियों तथा व्यय का एक सांख्यिकीय ब्यौरा मात्र नहीं होता है, बल्कि बच्चों यह सरकार की नीतियों तथा उद्देश्यों का पूरा विवरण और पूरी डिटेल होती है। बजट किसी भी सरकार का आईना होती है कि अर्थात सरकार आगे वर्ष में क्या करने वाली है, क्या सरकार की योजनाएं हैं। इसीलिए सरकार आगे आने वाले वर्ष के लिए कुछ उद्देश्य लेकर ही बजट प्रस्तुत करती है। बजट का पहला मुख्य उद्देश्य है redistribution of income and wealth, अर्थात आय तथा संपत्ति का पुनः वितरण। सरकारी बजट से सरकार के कराधान तथा आर्थिक सहायता संबंधी व्यापक नीतियों का ज्ञान बच्चों प्राप्त होता है। मतलब टैक्स सिस्टम क्या है और सब्सिडी का क्या मेथड रहेगा। और बच्चों अर्थव्यवस्था में आय या संपत्ति के बंटवारे में सुधार लाने हेतु सरकार कराधान तथा आर्थिक सहायता के वित्तीय उपकरणों का उपयोग करती है। तभी तो संपत्ति और आय का समान वितरण सामाजिक न्याय का प्रतीक है, जो कि भारत जैसे कल्याणकारी राज्यों का मुख्य उद्देश्य होता है। अब हम समझते हैं दूसरा मुख्य उद्देश्य, वो हमारा बजट का है री एलोकेशंस ऑफ रिसोर्सेज, अर्थात साधनों का पुनः आवंटन। निजी क्षेत्र या निजी उद्यम तो सदा यही चाहते हैं कि साधनों का आवंटन उत्पादन के उन क्षेत्रों में अधिक किया जाए जहां लाभ प्राप्ति की संभावना आशा अधिक हो। किंतु बच्चों यह भी संभव है कि उत्पादन के कुछ क्षेत्रों से लाभ तो अवश्य प्राप्त हो, लेकिन सामाजिक कल्याण में उससे वृद्धि ना हो बल्कि अवनति हो। जैसे बच्चों शराब उत्पादन एक लाभकारी व्यवसाय तो हो सकता है, किंतु उससे सामाजिक कल्याण में वृद्धि नहीं बल्कि अवनति होती है। इस प्रकार बजट संबंधी नीति द्वारा देश की सरकार साधनों का आवंटन इस प्रकार करती है जिससे कि अधिकतम लाभ भी प्राप्त हो और सामाजिक कल्याण के बीच में भी संतुलन स्थापित हो। सरकार बजट के माध्यम से उन वस्तुओं के उत्पादन को भारी करों के बोझ द्वारा निरुत्साहित करती है जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो और समाज पर जिसका बुरा प्रभाव बच्चों पड़ता है। आपने देखा ही होगा, शराब, बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू आदि पर सरकार भारी कर लगाती है और ये इनको महंगा करती है ताकि सरकार को आय तो हो लेकिन उसकी मांग कम हो, समाज उसका कम सेवन करे। इसके विपरीत सामाजिक उपयोग वाली वस्तुएं हैं, उनके उत्पादन को सरकार आर्थिक सहायता देकर प्रोत्साहित करती है। अब हम समझते हैं बजट का तीसरा उद्देश्य, वो हमारा है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, अर्थात आर्थिक स्थिरता। बाजार शक्तियां बच्चों, डिमांड और सप्लाई, मांग और पूर्ति की जो शक्तियां हैं उनकी स्वतंत्र क्रियाशीलता के फलस्वरूप ही ट्रेड साइकिल अर्थात व्यापारिक चक्रों का समय पर आना अनिवार्य है और वह स्वाभाविक भी है। अर्थव्यवस्था में तेजी, मंदी, महामंदी आदि जो चक्कर हैं अर्थात बूम, रिसेशन, डिप्रेशन और रिकवरी आदि की स्टेजेस बच्चों ये चक्र चलते ही रहते हैं और सरकार अर्थव्यवस्था को इन व्यापारिक चक्रों से सुरक्षित रखने के लिए वचनबद्ध रहती है। बजट सरकार के पास एक महत्वपूर्ण आर्थिक नीति अस्त्र है, अर्थात एक कारगर उपाय है जिसके प्रयोग द्वारा वह अवस्फीति तथा स्फीति अंतराल से मुकाबला करती रहती है। ऐसा करके सरकार आर्थिक स्थिरता की स्थिति को प्राप्त करने का हमेशा ही प्रयत्न बच्चों करती रहती है। आर्थिक स्थिरता ही निवेश को प्रोत्साहित करती है और समृद्धि तथा विकास की गति को तेज करती है। इसलिए बजट जो है वो एक महत्वपूर्ण अस्त्र है। बजट का चौथा मुख्य उद्देश्य है मैनेजिंग पब्लिक एंटरप्राइजेस अर्थात सार्वजनिक उद्यमों का प्रबंधन करना। बच्चों, सरकार की बजट संबंधी नीति से ही यह एकदम स्पष्ट हो जाता है कि वह किस प्रकार सार्वजनिक उद्यमों के माध्यम से विकास की गति को तेज करने के लिए उत्सुक है। हमेशा सार्वजनिक उद्यमों के उन क्षेत्रों में लगाने का प्रयत्न किया जाता है जहां प्राकृतिक एकाधिकार पाया जाता हो। बच्चों, ये प्राकृतिक एकाधिकार अर्थात नेचुरल मोनोपोली मतलब उत्पादन के उस क्षेत्र को हम प्राकृतिक एकाधिकार कहते हैं जहां एक अकेली फर्म का कई प्रतियोगी फर्मों की तुलना में कम औसत लागत पर उत्पादन वो कर सकती हो, अतः एकाधिकारी उत्पादन अति लाभदायक उद्यम सिद्ध हो जाता है। जैसे बच्चों, भारतीय रेलवे पर केंद्र सरकार का एक छत्र राज है, पूर्ण एकाधिकार है। बच्चों, तो ये थे बजट के चार मुख्य उद्देश्य। तो बच्चों, अभी तक हमने पढ़ा बजट क्या है और बजट के मुख्य क्या उद्देश्य है। अब हम समझने वाले हैं इसके प्रभाव अर्थात impact of budget on the economy अर्थात बजट का अर्थव्यवस्था पर प्रभाव। बच्चों, जैसे हमें पता ही है कि बजट से पूरी अर्थव्यवस्था प्रभावित होती है, तो इसके कुछ मुख्य प्रभाव हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले नंबर एक है ओवरऑल फिस्कल डिसिप्लिन अर्थात संपूर्ण राजकोषीय अनुशासन। बजट अर्थव्यवस्था में संपूर्ण राजकोषीय अनुशासन को स्थापित करता है। राजकोषीय अनुशासन अर्थात फिस्कल डिसिप्लिन से अभिप्राय हमारा एक ऐसी स्थिति से होता है जिसमें बच्चों सरकार की आय और व्यय के बीच आदर्श संतुलन बना रहता है। अर्थात इसके लिए ज़रूरी क्या होता है कि सरकार की सीमित आय को देखते हुए वह व्यय भी सीमित ही करे। यदि बच्चों राजकोषीय अनुशासन का पालन नहीं किया जाता तो अर्थव्यवस्था में ऐसी स्थिति उत्पन्न कई बार हो जाती है जिससे सरकारी व्यय सरकारी आय से अधिक हो जाता है। और बच्चों, इस स्थिति में सरकार को हमेशा ही रिजर्व बैंक से ऋण लेना पड़ता है और बच्चों इसको ही हम घाटे की वित्त व्यवस्था भी कहते हैं। इसके फलस्वरूप बच्चों रिजर्व बैंक अधिक नोट छाप देता है जिसके फलस्वरूप मुद्रा की पूर्ति बढ़ जाती है। इससे मुद्रा की पूर्ति बढ़ने से मुद्रा का मूल्य गिर जाता है और बच्चों इसके फलस्वरूप मजदूरी दर बढ़ानी पड़ती है, उत्पादन लागत में वृद्धि हो जाती है जिसके कारण फिर कीमतें बढ़ने लगती है और समाज के निर्धन वर्ग पर बहुत बुरा प्रभाव बच्चों पड़ता है। तो राजकोषीय अनुशासन इस बजट का एक महत्वपूर्ण प्रभाव होता है। अब दूसरा मुख्य प्रभाव इसमें हम पढ़ते हैं एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज अर्थात साधनों का आवंटन।
बजट बच्चों अर्थव्यवस्था में साधनों के आवंटन को प्रभावित करता है। इसके लिए टैक्सेशन अर्थात कराधान या आर्थिक सहायता मतलब सब्सिडी संबंधी नीति को अपनाया जाता है। इन दोनों साधनों का अर्थात टैक्सेशन और सब्सिडी मतलब कराधान और आर्थिक सहायता का उत्पादन के वैकल्पिक उपयोगों के आवंटन में बच्चों सीधा प्रभाव पड़ता है। भारी मात्रा में कराधान अर्थात टैक्स से साधनों का उत्पादन के विशेष क्षेत्रों में आवंटन बच्चों कम हो जाता है और बच्चों इसके विपरीत आर्थिक सहायता मतलब सब्सिडी द्वारा उन क्षेत्रों में साधनों का आवंटन बढ़ जाता है जहां सामाजिक कल्याण में वृद्धि होने की आशा होती है। अब हम समझते हैं तीसरा प्रभाव। तीसरा प्रभाव है अवेलेबिलिटी ऑफ गवर्नमेंट सर्विसेज अर्थात सरकारी सेवाओं की उपलब्धि। सरकारी बजट का अर्थव्यवस्था को प्रदान किए जाने वाली आधारिक संरचनाओं की सेवाओं, जिसको हम इंफ्रास्ट्रक्चर सर्विसेज कहते हैं बच्चों, की उपलब्धि पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। इंफ्रास्ट्रक्चरल सर्विसेज अर्थात आधारिक संरचनात्मक सेवाओं के अंतर्गत बच्चों यातायात तथा संचार के साधन, ऊर्जा के साधन, शिक्षा एवं स्वास्थ्य के साधन आदि सम्मिलित किए जाते हैं। इन सेवाओं की उपलब्धि जितनी महत्वपूर्ण और कुशल होगी उतना ही अर्थव्यवस्था का आर्थिक विकास और अधिक तीव्रता से संभव हो सकता है। तो बच्चों ये था हमारा आज का टॉपिक। आज हमने समझा बजट क्या है, बजट के मुख्य उद्देश्य क्या है और बजट का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो बच्चों उम्मीद है आज का विषय आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। कल के टॉपिक 12.2 में हम समझेंगे स्ट्रक्चर ऑफ द बजट और कंपोनेंट्स ऑफ द बजट अर्थात बजट की संरचना अथवा बजट के घटक। तो ये हम पढ़ेंगे इसके दो मुख्य घटकों को, रेवेन्यू बजट और दूसरा कैपिटल बजट अर्थात राजस्व बजट तथा पूंजीगत बजट। ये हमारा होगा अगला विषय। तो आज के कक्षा में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।